नमस्कार अम्रीजनों आपके टेस्ट डिपार्ट सल आप सीका बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग लगाता है मेरे वीडियोच फॉलोग करें। मेरी प्रिस्पॉस्बिल्टी है कि आपका कोई भी अपडेट मिस्स नहोंने पाए। और आपकी पूरी मदद केसा है। तो आप इस चनल को सब्सक्राइब कर लो और आपको प्रेस कर लो और उस घंटे को दबा लो जिससे कोई भी अपडेट मिस्स नहोंने सके। कि आज रात नौ से दस बजे के बीच में आपको ऑफिसियल कटाप देने वाला हूं। जो कि साहे देखा हैं किसी यूटूब चनल कर देखने सुनने को मिला है। और यह सब मैंने बड़े मेहनत से आप लोग से ही कुछ अनालिसिस करके कुछ लोगों के सपोर्ट से कठा किया है। और अभी भी मैं कर रहा हूं। तो आप दोचे इस वीडियो में यह भी कॉमेंट करके बताओगे कि किस कोर्स का ओफिस्यल कटाफ चाहिए यानि इंडिंग माक्स चाहिए। और यह किसी को जानना चाहिए जिसका अपग्रेड होने के समाना है। यानि जिसको मन चाहा सब्जेक्स नहीं लोकेशन नहीं मिला है। अफिलेटेड मिल गया है और डीमसी चाहता है तो वह भी अपना अपना यह क्वारी जो है वह डाले उसमें जिनके ग्रेड काड अपलेबल नहीं थे उन्होंने सायद चार समेस्टर तक का अपलोड कर दिया था। वह लोग अपना मोबाईल ओन करके रखें और अपना मेल बार बार चेक करें। यूँकि यह बच्चे जो है यह specialize कहीं नीखाया करने के लिए आपको ग्रेड काड जाएगा और आप मेल करने के लिए या उलर बेगर भीрийजने के लिए बोला जाएगा तो आपना phone जरूर Вс Elaan करकेर रखें आपको compared आनेवाकर ला मेल चेक करते रहें। अच्छों के लिए हैं जिनका अपेरिंग था चाहिए वो भी एच्छों के हो चाहिए कहीं के भी हो यूजी जिनके डॉकुमेंट्स जिनके ग्रेट कार्ड पूरे नहीं थे और बाकी लोग भी ध्यान देना कि यह अंलाइन है और आपसे द्वार डॉकमेंट्स जो है उसी काउंसलिंग की कहानी है वो लोग उसको देखेंगे उसमें अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो वह से रिदर्वेशन सर्टीपिकेट जो है वह गला थे लाइक उसका डेट जो है तो आप से बोलेंगे नियू वाल लेवल नहीं है तो ग्रेट काड आप से मांगेंगे और उस पे भी वहाँ पे आपसे रहेगा यह नहीं को नहीं है तो आपका अपका अप्सक्राइब कर सकते हो क्योंकि वह लोग अलड़ी मेल करेंगे ठीक है एड्मिशन कैंसिलेशन यहां पर ठीक है यह एड्मिशन कैंसिलेशन है मलग कुछ लोग इंक्वारीज लेके बैठे हुए हैं कि सर हम अभी पेमेंट कर दे रहे हैं तो बात में डीव आजाएगा तो क्या होगा अभी मैं एक स्पेसल वीडियो लाने वाला हूं कि डीव आएगा तो कटा नहीं कि डATION. फिर भी आपका नाम डशकता है, जो आपका डीव में आयाएगा और आपका घर परिवार डीव के पास रहता है या आपका पहले से ड्रीम था कि नियूको डीव में जाना है तब डीव जा का पढ़ सकते हो कोई इसू नहीं है आप डीव में जाके पढ़ सकता लिए कोर्स अलोकेशन आया है तो अक्सेप्ट करना मस्ट है ठीक हैं सेकेंड राउंड कटाफ का जो वीडियो है वो इस पेसल में दोंगा कल दोबर में कि वो कब तक आएगा इसके लिए अभी मैं आफिस में बात करूंगा उससे रिलेटेड जो लोग है उससे बात करके सब्सक्राइब जरूर करने सेगा ध्यान देना कि ज्यादा नहीं हम लोग का 20K का बस प्लानिंग है हम लोग का इस बार काउंसलिंग में 20K का प्लानिंग है बाई दस 20,000 सब्सक्राइबर आराम से अपने दोस्तों के थ्रू आप जोड़ सकते हो जिसे हमारा 100K वोजाए और सब्सक्राइब लोग आ जाते हैं अप्ग्रेडेशन मैफड जो फॉल होता है बिसिकली यह मैंने एक बना लिया है अप्ग्रेडेशन का एक अल्गरिदम की DMC आप टॉप पे रखते होगे फिर MMV आप रखते होगे फिर VCW फिर WKM, AMPG मानलो इसमें कुछ RGSC भी होगा तो यह जो आपका लाइन है 1,2,3,4,5,6 करके यह बिसिकली कैसे अप्ग्रेड होगा इसको समझते हैं सब्सक्राइब कि किसी स्टूडेंट को कोई एक स्टूडेंट है जिसको थर्ड नमर यानि VCW अभी के लिए मिला हुआ है ठीक है VCW अभी के लिए मिला हुआ है अब वो च देने के लिए उसको , यह 3rd difference उसको मिला हुआ है ठीक है अब उसको 2 पे जाना पड़ेगा और 1 पे जाना पड़ेगा ठीक है ऐसा ही कुछ होगा तो ऐसे मैं अब वो 2nd round तक MMV पहुद सकता है य जम पहुद सकती है और वो 우ो उसके बाद और round पे DMC तक ठीक है वो पहुद स ठीक है अगर उसको अभी seat जो है वो paid seat मिल रहा है ध्यान देना अगर उसको ये paid seat अगर मिल रहा है तो ये paid seat next round में regular होने की संभावना लगबग 80% से ज़्यादा है आप इसको 80% ना समझ के इसको 90% समझो तो ज़्यादा अच्छ है 90% चांस है कि ये paid अभी regular में convert हो जाएगा यहाँ पे आपके लिए जो चिंता वाली बात है वो यह है कि जिनको भी इन college में admission मिल रहा है EMPG, VKM, DAV में जिनको admission मिल रहा है इनके fee बहुत जादा है इनके fee बहुत जादा है EMPG के लिए लगबग 20-25 जरिंग की fee सोगे इपर आप चेक कर लेना तो जब आई portal पे आपके लिए fee आएगा ना तो बड़ा लंबा चोड़ा fee आएगा तो आप ये दिमाग में बैठा लेना कि कोई अगर पांच में preference पर है यानि EMPG पर है और उसको उठके DMC जाना है तो ऐसा नहीं है कि उसको DMC मिल जाएगा मैं तीसरे को एक पर पहुचा सकता हूँ दूसरे को पहुचा सकता हूँ लेकिन पांच में को बड़ा मुस्किल है और खास कर जब जनरल OBC केटिग्री होके आप इस केटिग्री में इधर आते हो तो आप प्रमोंट नहीं कर पाओ कि ठीक है प्रमोंट एक ही सर्प्याद में हो सकता है जनरल OBC का जब वो इधर कहीं अटका हुआ है या वो SC-ST का है इधर कहीं अटका हुआ है सकता है लेकिन आप यह में सुचना के अफिलेटेड में हाई फी दे के आप अभी एडमिसर ले लो और बाद में आपको डेम से मिल जाएगा क्योंकि जो अगर आप यहां पेमिंट दे तो मालों 20,000 रुप है और यहां आप तीन-चार रांड में आ जाते हो तो आपका जो बचा हुआ फी है वो मेजर हो जाता है मौपफ हो जाता है जगर जगर उसका प्रोसेस में बातें बता दोंगा ऐसा नहीं आपको फी डूप जाएगा ठीक है मलब कैंसिल करने पेमेंट आप तो वापस मुझाता है और बाकी आप अगर यह एक्सचेंज हो जाता है अपग्रेड होता है तो अपग्रेड होने में आपका पेमेंट जो होता है वो बैलेंस कर लिया जाता है ऑफिसली उसका कोई दिक्कत नहीं है अपग राउंड चलाएंगे यह अपग्रेड करके ही राउंड चलाएंगे यह एडमिशन का रूल है यह फॉलो करना ही पड़ेगा तो जब भी सेकेंड राउंड आएगा मैं पुरी उमीद करता हूं कि जो थर्ड वाला है बच्चे हुए ऊपर बच्चे जो पेमेंट नहीं कियो होंगे उनकी सिफन को दी जाएगे और यह अपग्रेड आप्ग्रेड करके और मिलेगा मनलब डेमसी तक नहीं पहुचाएंगे आप इधर कही अटक सकते हो तो आप यह सोचके कि हम डेमसी लेंगे अटमिशन पेमेंट कर देते हैं तो वह अलग गलत हो जाएगा यह सोचक मैं समझ गये और बाकी इधर वाले बच्चे जो है वो डरे ना वो डेमसी में जा सकते हैं मेरे टाइम पे मेरा जो था मलो पीजी में तो मेरा फर्स्ट आउंड में अडमिशन हो गया था लेकिन मेरा यूजी में साहथ साथवा प्रिफरेंस मुझे उस समय मिला था साइवा मेरा इडमें साहथ सब्सक्राइब ने प्रिफरेंस में था और वो दो से तीन दिल में फोस्के पहुंच गया था तो उसी तरीके समय आपको बता रहा हूं कि प्लीज आप लोग का अफ्ग्रेड होगा लेकिन पेसेंस रखना है और अपने पोर्टल को बार बार चेक करना ह है अपने कॉलिंग नंबर को और करके रखना है मेरा इंस्टाइड कोई ब्राब्लम होता है तो वहां मुझे फॉलो करके मैसेज करना पका आपको रिप्लाइ मिलेगा तो मुस्क्राइब बहुत से सुपकामना है सबसे बेस बता रहा हूं कि आप इस चैनल को रखें क्योंकि यहां पर हर कुछ आपको टाइम से अपडेट कर दिया जाएगा और जल्दी मैं आपके लिए उफिस्यल के टाफ लिस्ट लेकर आता हूं फिर आप उसको देखेगा फिन जवाय करिएगा मुस्क्राइब बहुत से सुपकामना है हरार महादे all the best